कि नमस्ते मित्रों मैं आपका दोस्त और होस्ट आपके अपने यूट्यूब चैनल मोदी जायका पर आप सभी का स्वागत करता हूँ आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे केले का कोपता जिसके लिए हमने तीन पीस केले लिए हैं अब इन केलों को जो है हम जो है कुकर में जो है पकाएंगे उससे पहले जो है केले के दोनों साइड के जो है को काट लेंगे इस परकार से और बीस से भी जो है काट लेंगे बराबर भाग में इनको अब जो है कुकर में डाल के पांच मिनट के लिए पका लेंगे या एक सीटी तक पका लेंगे इनको कोपता बनाने के लिए केले को बॉयल कर लिए हैं ठंडा भी हो गया है अब इसके उपर के छिलके को इस परकार से जो है अच्छे से निकाल लेते हैं कि सभी को इस परकार से निकाल लेंगे कि सभी को अब जो है मैस कर देंगे इस तरीके से जो है सब को तोड़ देंगे बॉयल केले को अच्छे तरह मेस कर दिये हैं अब इसमें जो है बारीक कटी हुई एक प्याज को एड़ कर देते हैं दो लहसून की कलिया को भी बारीक काट लिए हैं इसे भी डाल देते हैं एक इंच अद्रक को भी बारीक काट लिए हैं और दो हरी मिर्च भी बारीक काट दिये हैं इसे भी एड़ कर देते हैं तीन छोटा चम्मच बेसन है इसे भी डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक थोड़ा सा हल्दी पाउडर और आधा चम्मच सुखा लाल मिर्च है इसको भी एड़ कर देते हैं आपको जितना तिखा खाना हूँ उसके अनुसार जो है एड़ करें हाप चम्मच चाट मसाला है इसे भी एड़ कर देते हैं थोड़ा सा धन्या के ताजा पत्ते हैं इसको भी डाल देते हैं और एक चुटकी जो है खाने का सोडा है मिठा सोडा इसको भी डाल देते हैं और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देते हैं देखे सब को अच्छे से जो है मिक्स कर दिये हैं अब हात में पेल लगा लेते हैं इस परकार से हाथ में तेल लगा लेते हैं और इस जो है जितना बड़ा हमें बनाना है इस तरीके से गोल कर लेते हैं हाथ में तेल जरूर लगा है, नहीं तो जो है, हाथ में चिपकेगा, और इस तरीके से दवा दवा के, जिस साइज का चाहिए, उस साइज का आप जो है बॉल, रेडी कर लें, फिर हाथ में तेल लगा लें, सारे बॉल को इस परकार रेडी कर लें, देखिए इस परकार से हमने 15 बॉल तयार कर लिए हैं, अब इसको हम जो है, कड़ाई जो है, गैस के फ्लेम पे आउन कर दिये हैं, तेल गर्म हो रहा है, तेल को गर्म होने देते हैं, तेल हमारा गर्म हो चुका है, अब एक एक बॉल को जो है, एड़ कर देते हैं, एक साथ जितना बॉल जो है, आएगा उतना ही डालेंगे, फ्लेम को मिडियम पे रखे हुए हैं, ताकि बॉल हमारे कच्चा ना रहे, लगबग चार से पांच मिनट में ये पक के तयार हो जाएगा बॉल हमारे, मिडियम फ्लेम पे ही रखेंगे, तेज फ्लेम पे पक जाएगा, लेकिन अंदर से कच्चा रहे जाएगा बॉल, देखें, बॉल हमारे अच्छे से पक चुके हैं, चारो साइड जो है, गोल्डन ब्राउन कलर हो गिया है, लगबग पांच मिनट लगा हमें इसे, पकाने में, अब हम इसको निकाल लेते हैं, और इसी परकार सभी बॉल को अच्छे से जो है, पका लेंगे, बाकी बॉल भी जो है, डाल के पका लेते हैं, और इसे भी उसी परकार पका करके निकाल लेंगे, ग्रेवी के लिए हमने दो टमाटर लिये हैं, एक प्याज, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक और छे लसून की कलियां लिये हैं, इसके साथ 100 ग्राम मुंफली लिया है, इसको भून करके छिलके को उतार दिया है, इनको बारीक पेश्ट बना लेंगे, टमाटर और प्याज का भी पेश्ट अलग अलग बना लेंगे, टमाटर को मिक्सी जार में पीस लिए है मुंखफली को भी पीस के पेश्ट तयार कर लिए है और प्याज, लाशून, अदरक को भी पीस के जो है रेडी कर लिए है इन सभी को ग्रेवी के लिए चलिए गैस के फ्लेम को आउन करते हैं और कड़ाई रखते हैं गर्म होने के लिए गैस को रख दिये हैं फ्लेम ओन कर दिये हैं तेल गर्म होता है दो छोटा चम्मस तेल डाले हैं इसमें गर्म होने के लिए तेल जब तक गर्म होता है हमारा तेल गर्म हो चुका है अब जीरा को डालते हैं फ्लेम मीडियम पे है थोड़ा सा हींग को भी एड़ कर देते हैं और एक छोटा तेजपत्ता को भी डाल देते हैं इन सभी को अच्छे से फ्राय होने के लिए छोटा हाप चम्मच जो है हल्दी पॉडर को भी एड़ कर देते हैं और स्वाद के अनुसार जो है मिर्च पॉडर को भी एड़ कर देते हैं और एक चम्मच जीरा और धन्या पॉडर को भी एड़ कर देते हैं और इन सब को अच्छे से जो है फ्राय कर लेते हैं इसमें अब इसमें जो है प्याज के पेश्ट को डाल देते हैं और अच्छे से इसको भी प्याज के साथ फ्राय कर लेते हैं प्याज हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है मसाले के साथ अब टमाटर को भी एड़ कर देते हैं जिससे टमाटर भी अच्छे से जो है मसाले के साथ फ्राई हो जाए जब तक टमाटर से जो है तेल अलग ना हो जाए तब तक हम इसे अच्छे से पकाएंगे मुफली के भी पेस्ट को जो है एड़ कर देंगे मुफली के पेस्ट को भी इसके साथ मसाले के साथ अच्छे से जो है पका लेंगे स्वात के अनुसार जो है नमक एड़ कर देंगे ग्रेवी में जो है अनुसार जो है एक चमच नमक एड़ कर दिये हैं अब इन सबको अच्छे से जो है मसाले जो है लगबग हमारा तयार हो चुका है देखे तेल भी जो है मसाले से निकल रहा है इसका मतलब मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है जितना ग्रेवी के अनुसार जो है इसमें पानी को एड़ कर दें जितना ग्रेवी रखना हो उसके अनुसार जो है कि मिक्स कर दें और इसे तीन-चार मिनट जो है ढखके पका लेंगे अच्छे से जब तक जो है उबाल नहीं आ जाता एक दो उबाल नहीं आ जाता ग्रेवी हमारा लगवग रेडी हो गिया है अब इसमें जो हलका सा गरम मसाला को जो है एड़ कर देते हैं और थोड़ा सा कटा हुआ धनिया के पत्ते को भी जो है इसमें डाल देते हैं और एक मिनट और ढखके पकाते हैं ग्रेवी जो है रेडी हो गिया है कोपता का अब कोपता को इसमें एड़ कर देते हैं ध्यान रखिएगा कि ग्रेवी उसी हिसाब से रखें क्योंकि कोपता जो है ग्रेवी जो है वो कम हो जाएगा बाद में एक से दो मिनट और इसे जो है पकाएंगे मिडियम फ्लेम में इसे दो मिनट के लिए ढख के पकाते हैं जिससे देखिए दोस्तों हमारा कोपता जो है केले का कोपता बनके रेडी हो गया है कितना सुन्दर जो है बना है बहुत ही टेश्टी बना है इसको आप चावल के साथ रोटी के साथ पराठे के साथ या चपाती के साथ जो है अच्छे से खा सकते हैं, बहुत स्वाधिष्ट बना है दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें जिससे हम जो है, ज्यादा से ज्यादा वीडियो आपके सामने लेके आ सकें और बेल के आइकन को भी दवा दें, धन्यवाद